नमस्कार दोस्तों, मैं लीना स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel my simple home garden पर। आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ गुलाब की कटिंग को ग्रो करने का एक बहुत ही लाजवाब तरीका फ्रेंड्स। और इस तरीके से आपकी कटिंग 100% ग्रो हो जाएगी, बिल्कुल भी ना सूखेगी ना मरेगी। और मैं इस वीडियो में आपसे 100% जो है रिजल्ट भी शेयर करूँगी। इस कटिंग को किस तरह से हमें लगाना है, कौन सी कटिंग को लेना है फ्रेंड्स, कितने दिन तक हमें रखना है, कब खोल कर देखना है और फ्रेंड्स इसके लिए मिट्टी कैसे तैयार करना है और इस छोटा सा पाॅलीहाउस घर पर हमें किस तरह से हम बनाकर और आ, मतलब जो गुलाब की कटिंग है हम किसी भी मौसम में हम इस कटिंग को ग्रो कर सकते हैं। तो सारा कुछ जो है इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स ये जो आप वीडियो देख रहे हैं ये अठारह दिन पहले का है। मैंने इस तरह से इस कटिंग को देखिए लगाया था। ये देखिए गुलाब की, तो इसमें मैंने आ, मतलब करीब तीन कटिंग्स को मैंने लगा दिया था और ऊपर से इस तरह से मैंने पॉलीथीन से इसे कवर करके अच्छे से मैंने बांध कर इसे शेडी एरिया में इसे मैंने रख दिया था। और देखिए फ्रेंड्स ऐसी जगह पे रख दिया था जहाँ पर इसे आ, मतलब जैसे एक एक से दो घंटे की यहाँ पर धूप भी आती थी, मतलब पार्शियल सनलाइट में इसे मैंने रख दिया था। और देखिए फ्रेंड्स ये अठारह दिन बाद का वीडियो है। मैंने छः अक्टूबर को इस कटिंग को मैंने लगाया था। आप देख सकते हो इसमें आपको पानी की बूंदें भी नज़र आ रही होंगी फ्रेंड्स। और इस पर मैंने बिल्कुल पानी भी नहीं दिया, जो मैंने पहले बार जो पानी दिया था वही वाला है। ये देखिए फ्रेंड्स अभी मैं आपके सामने इसे मैं खोल के दिखाती हूँ कितने अच्छे से ये जो कटिंग है हमारी ग्रो हो चुकी है। ये देखिए फ्रेंड्स, तो आप देख सकते हो पानी की बूंदें आपको नज़र आ रही है। देखिए फ्रेंड्स कितना बढ़िया इसमें मॉइस्चर बना है। और जो गुलाब की कटिंग होती है फ्रेंड्स, जब तक मॉइस्चर रहता है तब तक हमारी कटिंग जो है बिल्कुल भी सूखती नहीं है। अगर हम इस कटिंग को बाहर रख देते हैं तो हमारी जो कटिंग है ऊपर से सूखने लगती है फ्रेंड्स। अगर इस तरह से हम कटिंग्स को ग्रो करते हैं तो हंड्रेड परसेंट चांसेस होते हैं हमारी कटिंग को मतलब कटिंग ग्रो होने के। अगर हम छोटी पतली ब्रांच भी लगा देते हैं, कोई भी ब्रांच लगा देते हैं फ्रेंड्स, देसी गुलाब है या फिर एक दो जो हाइब्रिड वाली वैरायटी होती है वो भी ग्रो हो जाती है। इस तरह से हम ग्रो करते हैं तो हमारी कटिंग लग जाएगी। तो वो तरीका कैसा है फ्रेंड्स आगे वीडियो में शेयर करूँगी। और आप देख सकते हो फ्रेंड्स कितने बढ़िया इसमें नए नए शूट्स निकल आए हैं। और इसमें जो रूट्स है फ्रेंड्स इसमें एक महीने के बाद में ही आते हैं। अभी जो अठारह दिन में और जो बीस दिन में जो रूट्स होते हैं बहुत ही इनमें छोटे छोटे रूट्स होते हैं। देखिए फ्रेंड्स कितने अच्छे से रूट्स, तो इसमें एक इंच के मतलब जैसे रूट्स डेवलप होते हैं। तो अभी इन कटिंग्स को हम नहीं छेड़ेंगे फ्रेंड्स, तो ये डेढ़ महीने बाद में काफ़ी अच्छे से इसमें जड़ें बन जाएगी। और आप यहाँ पर देख सकते हो, देखिए कि कोई भी आप ब्रांच ले लीजिए, कोई ऐसा ज़रूर नहीं कि आपको पेंसिल कट आकार की ही लेनी है, पतली ब्रांच भी रहेगी। देखिए ये मेरी पतली ब्रांच भी ग्रो हो गई है, थोड़ी मीडियम आकार की, थोड़ी छोटी, मैंने छोटी छोटी ब्रांचेस को ही लगाया लगाया है। अगर आप पेंसिल कट आकार की भी लगाते हो, उससे छोटी भी ब्रांच लगाते हो तो वो भी इस तरीके से हम लगाते हैं जैसे पाॅलीहाउस बना के, तो वो ग्रो हो जाएगी। और यहाँ पर मिट्टी फ्रेंड्स देखिए हमें फिफ्टी परसेंट इसमें कंस्ट्रक्शन वाली रेत लेना है, गार्डन सॉइल लेना है, थोड़ा सा फंजीसाइड पाउडर, हल्के से आप एक मुट्ठी जैसे एक चम्मच आप वर्मी कंपोस्ट भी इसमें मिला सकते हो। इस तरह से हमें मिट्टी को तैयार करना है। मिट्टी हमारी बस फ्रेंड्स वेल्डन होना चाहिए, जैसे इसमें पानी रुकना नहीं चाहिए, इसलिए भी हम इसमें रेत मिला रहे अगर आपके पास में रेत ना हो फ्रेंड्स तो आप इस तरीके से मिट्टी लीजिए कि वो मिट्टी टाइट ना हो, पानी अच्छे से ड्रेन हो जाए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आप उसमें चावल हस्क भी, तो देखिए इसके ड्रेन होल को मैंने कवर नहीं किया था। और यहाँ पर भी जैसे मैंने ये पॉट लिया है उसमें काफ़ी सारे ड्रेन होल होने चाहिए और मिट और जो पॉट है उसे हमें किसी भी ठिकरी से या किसी भी चीज़ से कवर नहीं करना है, डायरेक्ट हमें मिट्टी से भरना है। ऊपर तक नहीं, थोड़ी सी हम जगह छोड़ देंगे और बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं, हल्के हाथ से हमें मिट्टी को प्रेस करना है। मिट्टी हमारी पोरस होनी चाहिए। तो देखिए मिट्टी में अच्छे से मैंने पहले ही पानी दे दिया फ्रेंड्स, अच्छे से ड्रेन होल से निकलने तक हमें पानी दे देना है, पहले ही हम पानी दे देंगे। और यहाँ पर देखिए मैंने एलोवेरा जेल को ले लिया, एलोवेरा जेल की ये पत्ती है, इसे कट कर दीजिए और इसमें अच्छे से हम डीप कर देंगे जेल से पूरा। ये देखिए फ्रेंड्स जेल, और ऊपर से भी हम इस तरह से जेल लगा देंगे ताकि ऊपर से किसी भी तरह का फंगस ना लगे। ये देखिए इस तरह से जेल हम इसमें भी कवर कर देंगे जेल से। और फ्रेंड्स यहाँ पर चाहे तो हम फंजीसाइड पाउडर भी ले सकते हैं, या फिर जैसे आपके पास में सिनेमन पाउडर है, हल्दी है, या फिर रूटिंग हार्मोन। तो ये देखिए इस तरह से हमें टेढ़ा मतलब तिरछी हमें इस कटिंग को लगाना है, तिरछा तिरछा हमें इस तरह से दबाना है। और मैंने जो कटिंग फ्रेंड्स कट करी, देखिए 45 एंगल का हमें कट देना है। देखिए फ्रेंड्स इस तरह से 45 एंगल का कट देके उस कटिंग को हमें ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर तो अच्छे से हम डीप कर देंगे और ऊपर से भी हम अच्छे से जेल को लगा देंगे। और देखिए फ्रेंड्स मैं लगाने का आप तरीका देख लीजिए, मैं इस कटिंग को किस तरह से लगा रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरह से हमें तिरछा लगाना है। ये देखिए इस तरह से हम फंसा देंगे। ये देखिए इस तरह से सीधा नहीं, हमें हल्का सा टेढ़ा उसमें डाल देना है। और इसी तरह से हम सारी, और यहाँ पर कटिंग्स फ्रेंड्स सभी आकार की मैंने ली है। आप ग्रीन वाली भी ले सकते हो, थोड़ी मैच्योर्ड हो वो भी, हार्डवुड कटिंग भी हो जाएगी ग्रो, और इस तरह से ग्रीन वाली भी हो जाएगी। जो तरीका मैं बता रही हूँ फ्रेंड्स, जो पाॅलीहाउस वाला, उसमें आप किसी भी तरह की कटिंग लेते हो, सारी कटिंग्स में ग्रो हो जाएगी, हंड्रेड परसेंट फ्रेंड्स ग्रो हो जाएगी। तो आप देख सकते हो मैंने ऊपर से भी सबको एलोवेरा जेल से बढ़िया से कवर कर दिया है। और आइए फ्रेंड्स अभी देखते हैं। तो देखिए इस तरह से बाल्टी को आपको लेना है। फ्रेंड्स ये जो बकेट है ये पेंट की बकेट है, नीचे से ड्रेन होल को आपको बिल्कुल भी नहीं बनाना है। नीचे में देखिए मिट्टी के एक दो इंची की आपके लेयर बनाना है। सिंपल गार्डन सॉइल है और इसमें आपको हल्का सा पानी भी मतलब छिड़क देना है, हल्का सा पानी स्प्रे करना है। मिट्टी को बस हमें गीला करना है, ज़्यादा सौगी भी नहीं, मतलब कीचड़ नहीं बनाना है, हल्का सा गीला कर देंगे ताकि इसमें मॉइस्चर बना रहे, बना रहेगा। और इस तरह से हमें कटिंग के पॉट को जो है इसमें रख देना है। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरह से हम रख देंगे और ऊपर से हम अच्छे से इसे पॉलीथीन से कवर कर दें। जो पॉलीथीन हम लेंगे फ्रेंड्स तो वो ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए, डार्क वाली नहीं लेंगे, जैसे ब्लैक है, ब्लू वगैरह नहीं, वाइट ही लेंगे और ये पॉली बैग हमारे घर में तो ये मिल ही जाएगी और इस तरह से हमें कवर कर देना है। नीचे से जो हमने ड्रेनेज होल है फ्रेंड्स उसको हमने कवर इसलिए भी नहीं किया था क्योंकि इसके नीचे जो हमने मिट्टी डाली है उसको भी हमने अच्छे से गीला कर लिया। उसके ऊपर जब हम पॉट रखेंगे फ्रेंड्स तो उन्हें नीचे से भी मॉइस्चर मिलता रहेगा, तो हमारे जो मिट्टी है ड्राई नहीं होंगी, काफ़ी अच्छे से ऊपर से नीचे से इनको मॉइस्चर मिलता रहेगा, तो हमें बार बार पानी देने की ज़रूरत नहीं होगी। इस तरह से हमें हल्के हाथ से बांध देखिए बारीक बारीक जैसे छोटे छोटे मैंने इसमें होल भी बना दिए।
तो फ्रेंड्स इस।
तो ये देखिए फ्रेंड्स आपको होल नज़र आ रहे होंगे। छोटे से पिन से या सुई जैसे नीडल है उसके सहायता से आप इसमें जैसे होल आप बना लीजिए, चार पाँच ज़्यादा भी नहीं, तो इसमें ताकि इसमें से एरेशन हो सके, अंदर इसमें हवा भी जा सके। फ्रेंड्स अगर हम बिल्कुल टाइट करके रखेंगे तो हो सकता है हमारी कटिंग जो है सूख भी जाए, मतलब काली पड़ जाए फ्रेंड्स। तो इस तरह से इनमें हवा भी लगना ज़रूरी है। तो देखिए फ्रेंड्स हमें रखना कहाँ पर है, इसमें बिल्कुल हमें टोटल शेड एरिया में आ, मतलब पार्शियल सनलाइट में हमें रखना है, सेमी शेड में। हल्की सी अगर इसमें शाम की धूप है या फिर जैसे सुबह की धूप अगर इसमें लगती है तो कोई हर्ज नहीं फ्रेंड्स, ऐसी जगह पे हम इसे रख दें। और पानी बिल्कुल भी नहीं देना है। और पंद्रह बीस दिन बाद ही जैसे फ्रेंड्स हम इनमें खोल के देखेंगे कि हमारी कटिंग ग्रो हुई कि नहीं। वैसे इसके अंदर से भी हमें दिख जाएगा कि हमारी कटिंग अच्छे से ग्रो हो रही है कि नहीं हो रही फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स ये देख रहे हो आप, ये अठारह दिन बाद का रिजल्ट है। और इसमें जो जड़ है फ्रेंड्स वो जड़ें जो है एक महीने बाद में ही इसमें डेवलप होती हैं। तो अभी इसे जब हम पंद्रह बीस दिन के बाद में हम इसे निकाल के ऐसी जगह पे रखेंगे जहाँ इसे बिल्कुल भी धूप ना लगे, बिल्कुल टोटल शेड एरिया में इसे हम रख देंगे। या फिर चाहे तो हम एक महीना भी उस तरह के पॉली बैग में, पाॅलीहाउस में हम रख रख सकते हैं फ्रेंड्स। एक महीना या डेढ़ महीना भी, तो हमारी कटिंग्स बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगी। हम पंद्रह दिन बाद जैसे हर पंद्रह दिन दस दिन दस दिन बाद में खोल के देख सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरह से अगर आप ग्रो करते हैं तो आपकी कटिंग जो है हंड्रेड परसेंट ग्रो हो जाएगी। सो फ्रेंड्स आप गुलाब की कटिंग आप किसी भी मौसम में इस तरह के तरीके से पाॅलीहाउस बना के घर पर ही आप इन गुलाब की कटिंग्स को ग्रो कर सकते हैं। तो मेरी आज की जानकारी फ्रेंड्स आपको कैसी लगी तो मुझे कमेंट्स करके आप ज़रूर बताइए और मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती हूँ फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। Bye, take care.